होली का त्योहार रंगों का त्योहार है इसलिए वास्तविक रूप में होली का त्योहार रंग पंचमी के दिन होता है लेकिन आजकल समय की कमी के चलते लोग होली के दूसरे दिन से ही रंग और गुलाल के साथ होली खेनने लगे हैं इसी दिन भगवान को रंग गुलाल लग जोतिशाचारे पंडित राम गोविंद शाश्त्री के मुताबिक होली की शुरुआत त्रेता युग से हुई थी। भगवान विश्नु का परम भक्त था। वह विश्नु जी को ही अपने सबसे भड़े भगवान के रूप में मानता था। ये बात हिरण्यकश्यप को पसंद नहीं थी। इसलिए उसने अपनी बेहन होलिका को प्रलात को समाप्त करने की जिम्मेदारी दी। चुकि होलिका को नजलने का वरदान प्राप्त था, इसलिए होलिका को प्रलात को लेकर अगनी में बैठने का आदेश दिया गया। लेकिन अगनी में बैठने के बाद भगवान विश्नु का परम भक्त होने के चलते प्रलात तो बच गया, लेकिन होलिका अगनी की चपेट में आ गई। इ इंदू कैलेंडर में होली की तिथी कैसे तै होती है, इसका भी आधार होता है। दरसल होली का त्युहार हर साल फागुन मा के शुक लपक्ष की पूर्णिमा तिथी को मनाया जाता है। लेकिन फागुन मा के शुक्ल पक्ष में जब सुर्योदे के समय पूर्णिमा तिथी आती है उसी तिथी में होलिका दहन होता है।